जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं योगेश मिश्रा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चयन बोर्ड से आने वाली टीजीटी पीजीटी नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन और UPPSC LT grade नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन को लेकर के आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी, बहुत ही बड़ी खबर सामने निकल कर आ चुकी है। तो चलिए शुरू करते हैं और पूरी अपडेट यहाँ से कवर कर लेते हैं। आज हम बात करने वाले हैं LT grade जीएस की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। ये बुक पूरी तरीके से रिवाइज और अकॉर्डिंग टू सिलेबस नए पैटर्न के हिसाब से डिजाइन की गई है, जिसमें आपको मिलेगा राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर, SAMANYA ADHYAYAN का ओवरऑल सटीक पाठ्यक्रम प्रारंभिक गणित के साथ। इसके अलावा पाठ्यक्रमानुसार थ्योरी, विगत वर्षों के प्रश्न, सॉल्व पेपर और सबसे खास बात की ये एलटी एग्जाम के एग्जैक्ट स्टैंडर्ड पर बेस्ड है और यही सब क्वालिटी इस बुक को सर्वश्रेष्ठ और सबसे खास बनाती है। तो तुरंत परचेस करें। ये बुक ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही प्रकार से मार्केट में अवेलेबल है, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में। ऑनलाइन परचेस करना चाहते हैं तो इसकी लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसके साथ इनकी अलग अलग प्रैक्टिस सेट भी आते हैं, इसे भी आप परचेस करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं।
तो सबसे पहले अगर हम बात करें UPPSC LT grade नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन की, तो यहां से आपको देखने को मिलेगा कि यूपीपीएससी में एक बार फिर से यहां से जो प्रदर्शन है ये किया गया है और मांग की जा रही है कि आयोग को जिन रिक्त पदों का अधियाचन मिल चुका है उन पदों पर भर्ती प्रक्रिया शीघ्र शुरू की जाए और इनमें से LT grade भी शामिल है। करीब करीब बारह सौ सात पदों का अधियाचन आया हुआ था, लेकिन दोबारा से भी अधियाचन आए हुए हैं और जिनकी जानकारी यूपीपीएससी यहां से नहीं दी है। लेकिन यहां से काफी तादाद में एलटी के जो पद है ये यूपीपीएससी में मौजूद तो हैं, लेकिन जो विज्ञापन है अभी तक जारी नहीं किया गया था और इसी को लेकर के बड़ा प्रदर्शन यहां से लगातार किया जा रहा है। इसके अलावा यहां से आपको देखने को मिलेगा कि आयोग पहुंची सीबीआई की टीम। जी हां, यहां से यूपीपीएससी में लगातार छापा भी पड़ रहा है सीबीआई का। और इसके बाद अगर हम बात करें चयन बोर्ड से आने वाली टीजीटी पीजीटी नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन की, जिसको लेकर के कई महीनों से आप सभी लगातार परेशान हैं और इसी को लेकर के एक बार फिर से सीएम योगी आदित्यनाथ जी को पत्र लिखा गया है। इसके पहले भी एक बार पत्र लिखने का कार्य किया जा चुका है सत्ताईस मार्च को, जिसके बाद कहीं ना कहीं जो प्रक्रिया ये थोड़ी सी आगे बढ़ती हुई दिखाई दी है, लेकिन अब फिर से यहां से जो मामला है ये ठंडे बस्ते में जा रहा है और इसी को लेकर के एक बार फिर से आज की डेट में जो पत्र है ये लिखा गया है। आपको देखने को मिलेगा कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में भी यहां से जो पैंतीस हजार पद हैं ये खाली हैं। प्रबंधकों व जिला विद्यालय निरीक्षकों की मिली भगत से यहां से जो तदर्थ का अधियाचन है वो नहीं भेजा गया है, लेकिन फिर भी यहां से काफी तादाद में जो पद है ये रिक्त हैं। और इसके अलावा एक सवाल ये भी उठता हुआ दिखाई दे रहा है कि जब इतनी ज्यादा तादाद में पद रिक्त हैं तो विज्ञापन मात्र सात हजार पदों पर ही क्यों? और इसी को लेकर के पांच अप्रैल को एक बार फिर से चयन बोर्ड में जो धरना प्रदर्शन है ये आपको देखने को मिलेगा और जानकारी लेने का प्रयास किया जाएगा कि जो विज्ञापन है ये कब तक जारी किया जाएगा और जो पदों की संख्या है उसको बढ़ाई जाए। और अगर चयन बोर्ड नहीं मानता है तो फिर यहां से बड़े धरना प्रदर्शन का भी आगाज हो सकता है। फिलहाल आज का वीडियो यहीं तक। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और चैनल पर नए हैं तो आगे की ऑथेंटिक अपडेट के लिए सब्सक्राइब जरूर से कर दें। धन्यवाद।